हाई फ्रेंज वेलकम बैक टो मैं चैनल आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेक करने वाली हूँ क्रिस्पी पोटाटो पॉपकॉन की रिस्पी तो चलिए हम शुरू करते हैं मैंने तीन आलू लिये हैं अभी हम इसे चील के ले लेंगे इस तरह से अभी हम इसे कट करेंगे क्यूब्स में कट करना है हमें तो तीनों आलू को मैंने कट करके ले लिया है इसे मैंने दो से तीन बार फ्रेश फॉर्टर में धो लिया है एक बरतन में मैंने पानी घरम करने रखा था अभी हम आलू को गरम पानी में डालेंगे और इसमें हम नमक डालेंगे आलू को हम पांच मिनिट तक बॉइल करेंगे आलू बॉइल होने के बाद में हम इसे निकाल लेंगे आलू को हमें ठंडा करना है अभी आलू ठंडा होने के बाद में इसके उपर एक्स्ट्रा पानी है तो वो भी हम निकाल देंगे अभी हम इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉन फ्लाइग और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो सारे आलो अच्छे से कोट हो चुके हैं एक पैन में मैंने तेल को गरम करने रखा था अभी हम इसमें आलो को गरम तेल में डालेंगे आलो क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राइ करेंगे तो आलो अच्छे से फ्राइ हो गये तो अभी हम इसे निकाल लेंगे तो मैंने सारे आलो को निकाल दिया है इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक आप इसमें ब्लैक पेपर पाउडर और चाट मसाला भी डाल सकते हैं तो हमारे पोटाइटो पॉपकॉन्स तायार है एकदम क्रिस्पी और टेस्टी बने है तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करिए और मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट करिए तेंक यू